हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे राम राम, मैं पकृष्के मिस्ड, सुक्रवार के दिन उसका नाम लिक करकर फिर यहा रखते हो जायगा चमत्कार, उसका हो जायेगा तनमंधन से संपुण बर्ष्र का युवक यूति इस्तिकुर्स किसी का भी बश्रिकर्ण करना हो तो अपने आपे बहुत चमतकारिक असदारिक और सरलतम प्रयोग में से प्रयोग है आज मा के देखिए रहा बश्रिकर्ण का प्रयोग जब ही करें तो यहां ध्यान रखे किसी को हानी या च्छती पहुँचाने के मिया से कदापी इसका दुट प्रयोग ना करें किसी को ब्लैक मेल करने के मिया से चिट करने के मिया से किसी को धोखा देने के मिया से इसका दुट प्रयोग करें यदि आप किसी से सच्चा प्रयोग करते हैं वहाँ इसका प्रूब करें या किसी के आशेब को किसी को बुरे लग्ष उसको निजाद दिलाने के लिए छुटकारा दिलाने के लिए इसका प्रूब कर सकते हैं मगर भूल करके भी किसी का अहित नहीं करना है यह दियाब के रिष्टों में ब्रेमनस्ता बढ़ते जा रही है बाद बाद लड़ाई छगड़े क्लाइसिस बढ़ते जा रहे हैं लगता है मारो रिष्टा टूट जाएगा ब्रेक अप तक की नौबत आ रही है तलाज तक की नौबत आ रही है वहाँ इसका प्रूब करके कि अपने रिस्तों को बालेंस कर सकते हैं। रिस्ता कोई भी हो सकता है। पत्ति-पत्नी का रिस्ता हो सकता है। प्रमी-प्रेमका का रिस्ता हो सकता है। भाई-बहन, किताब को तकिष्ट मिस्तिदार कोई भी रिस्ता हो। किसी को भी जीवन में किसी को भी बस में करने के ल नहीं है तो आपको आसानी से किसी प्रयोग में सफलता मिल जाएगी और इनर्जी बलेंस नहीं है तो आसानी से आपको सफलता नहीं मिलती है और यदि आप शिकन करा करा के ठग गये हैं आपको लाब नहीं मिलता है तो अपने घर बैटे हमारे माध्यम से आप शिकन करा सकते ह या जीवन से जुड़ी किसी प्रकार की समस्या कश्मधान हमारे माध्यम से करा सकते हैं। अपना तुरंत का खीचा फोटो और अगले का फोटो और आप दोनों का नाम हमारे वाट्सर पर मैसेज करेंगे तो मैं आपके इनर्जी को रिट करके पूछित माध्यसन करूंगा और सकता पढ़ने पर अपने भारती विद्याओं के माध्यम से आप लोग करती समधान भी कर आपके एनर्जी से यहां तै हो पाता है कि आपके एनर्जी का लेवल क्या है किस प्रकार की यंत्रों से आपको सफलता मिलेगी 4.1 डिग्री का प्रोग करेंगे, 4.2 डिग्री का प्रोग करेंगे, 4.3 डिग्री का प्रोग करेंगे, या 15.3 डिग्री का प्रोग करेंगे, 17.3 डिग्री का प्रोग करेंगे, या 29.3 डिग्री का प्रोग करेंगे, या 51.5 डिग्री का प्रोग करेंगे, और दही से उसका नाम लिखना है दही जो खाते हैं उससे उसका नाम लिख करके फिर उस कपड़े को माता जी के मंदिर के सामने कहीं दबा दीजिए और उसका इगारा बार नाम लिजिए और माता जी से प्रात्ना करिए फिर देखेगा उसका हो जाया गत्तन मंधन से सब्सक् धन्यवाद, राम राम.